Like and share this video. CLASS-4TH English.
Hello everyone, today we will start lesson second of fourth class. Chapter name is GRANNY'S SARI. Today we will discuss multiple choice question. Firstly, tick the correct answer in each. First question on the sari, where were the monkeys and squirrels? Sari के अंदर जो बंदर और गिलहरी थी वो कहाँ पे थे? नियर द स्ट्रीम, धारा के नियर थे। ऑन द रॉक, चट्टानों पे थे। Three, high up in the tall tree, पेड़ के ऊपर थे। ऑन द ग्रास, घास में थे। तो मंकी और स्क्वेरल्स कहाँ पे थे? High up in the tall tree. Question is, question is this. Next question, how did the sari help the policeman? Sari ने पुलिसमैन की सहायता कैसे की? It helped him to run, उसने उसकी दौड़ने में सहायता करी, सहायता की। It helped him to fly, उड़ने में सहायता की। It helped him to catch the robber, sari ने रोबर लुटेरे को पकड़ने में सहायता की। It helped him to make a shirt, shirt और एक शर्ट बनाने में सहायता की। तो क्या था? लुटेरे को पकड़ने में सहायता की थी। It helped him to catch the robber. Next question हमारा है, why did granny whisper look? Granny क्यों फुसफुसाई कि देखो, she was scared, वो भयभीत थी। She had a bad cold, उसको मतलब बुरी ठंड लग रही थी। She was angry, वो गुस्से में थी। She wanted Annu to keep quiet, क्योंकि वो अन्नू को चुप करना चाहती थी। तो हमारा ऑप्शन ये आएगा यहाँ पे। Next, match the animals with what they are doing. Animal को मैच करना है कि कौन क्या कर रहा है। फर्स्ट है पैरेट। पैरेट क्या कर रहा है? Eating the red juicy fruit, eating the red juicy fruit. उसके बाद है बी, स्क्वायरल। स्क्वायरल क्या कर रही है? स्क्वायरल ईटिंग नट्स, तो ये ईटिंग नट्स आएगा। लॉयन, लॉयन क्या कर रहा है? स्लीपिंग हैप्पीली। और उसके बाद क्या है ये? Dog catching fish. Repeat after the expert, expert के साथ रिपीट करना है। Back, back, bank, bear, bill, busy, budget, baby, bag, bash, battle, bell, branch. Grammar portion start होता है possessive nouns. Possessive nouns के बारे में डिस्कस करेंगे। Read this sentence. This is granny's sari. The sentence tell us that saris belong to granny. Sentence में हमें पता चलता है कि जो साड़ी है वो दादी से संबंधित है। We add an apostrophe S, इसको हम बोलेंगे apostrophe S to the word granny to show that the sari belongs to her. तो अपस्ट्रोफ एस है वो जोड़ा गया है ये बताने के लिए कि ये दादी की साड़ी है। वेहर possessive noun में जैसे हम अपस्ट्रोफी एस का कब कहाँ कैसे यूज करते हैं। बॉय, बॉय क्या है हमारा? सिंगुलर है। अगर सिंगुलर है उस, उसको, उससे बिलोंग कोई चीज़ बतानी जैसे बॉयज़ बैग, बॉयज़ पेन, तो वहाँ पे हम अपस्ट्रोफी एस का यूज़ करेंगे ओनली। If, अ, सब हमारा प्लूरल है, प्लूरल है तो उसके हम ओनली अपस्ट्रोफ लगाएँगे, एस का यूज नहीं करेंगे। जैसे बॉयज़ है तो बॉयज़ के बिलोंग्स कुछ बताना है, बॉयज़ होटल, तो हम उसको लिखेंगे, बॉयज़ होटल को लिखेंगे बॉय, बॉयज़ ओनली कोमा और हॉस्टल, हॉस्टल्स। नेक्स्ट है मैन। वैसे मैन प्लूरल है हमारा, लेकिन यहाँ पे एस का यूज नहीं हुआ है, तो ऐसी सिचुएशन में भी हम मैन लगा के अपस्ट्रोफ लगा के एस लगाएँगे। We use an apostrophe before S if the noun is in the singular और if the noun is in plural not ending with S. Not ending with S वो मैंने आपको बता दिया, एस से स्टार्ट नहीं होता है, मतलब प्लूरल जो होते हैं उनके साथ हम अपस्ट्रोफी एस लगाएँगे ओनली ऐसे। और अगर वो, अगर मैन प्लूरल है लेकिन एंडिंग क्या है इसकी, इसके लास्ट में एस नहीं है, तो वहाँ पे हम ऐसे लगाएँगे। ये मैंने आपको बता दिया है। We use an apostrophe after S if the noun is in the plural और if the noun is in singular ending with S. For example these are Lakshmi children, singular है हमारा ये, यहाँ पे लक्ष्मी तो एस लगा दिया। इसके बाद है द चिल्ड्रंस, वैसे प्लूरल है ये बट एंडिंग, एंडिंग है वो एस से नहीं है, तो इसलिए यहाँ पे ये यूज कर। Charlie's, Charlie's team won the match, यहाँ पे चार्लेज है, है सिंगुलर बट एंड है वो एस से है, एंड एस से है। अगर सिंगुलर है और एंडिंग विद एस तो ऐसे सिचुएशन में भी हम ओनली यूज करेंगे S, sorry only use apostrophe apostrophe. If Charlie's है, सिंगुलर नेम है ये, लेकिन यहाँ पे एस है लास्ट में, तो एस है तो लास्ट में only we use apostrophe. Insert an apostrophe where needed. तो यहाँ पे हमें the children's joy knew no bounds, knew no bounds, तो चिल्ड्रंस है यहाँ पे, यहाँ पे चिल्ड्रंस के साथ हम अपस्ट्रोफी लगाएँगे तो चिल्ड्रंस लगा के एस। नेक्स्ट है toys, Meera's toys are all over the bed, toys है तो टॉयज के हम अपस्ट्रोफी का यूज करेंगे एस। नेक्स्ट है हमारा The boys group got lost in the forest, तो बॉयज़ है तो हम यहाँ पे लगाएँगे बॉयज़, अपस्ट्रोफी का यूज किया। नेक्स्ट में वुमेन्स है तो यहाँ पे हम यूज करेंगे वुमेन्स, अपस्ट्रोफी एस। नेक्स्ट है मिस्टर शर्माज कार, तो mister Sharma's apostrophe S, Sharma's car. Next है look at the picture and find whose things are things these are. तो यहाँ पे मिस्टर वर्मा की है गाड़ी, डॉग को क्या चाहिए बॉन, काऊ के लिए बैल, राहुल को काउ, का, सॉरी काइट, और सोनू गर्ल है तो इसको डोल चाहिए। In this answer, uh, now after looking these pictures we answer the following question. Whose bone is this? Apostrophe का यूज करना है तो बोन हमारी किसकी है, ब्रोनीज की है, अपस्ट्रोफी एस। इसके बाद whose car is this, mister Verma's. उसके बाद हुज बैल इज, बैल किसकी है, देसी गाँव का नाम है, अपस्ट्रोफी एस। उसके बाद हुज काइट इज, काइट किसका है, Rahul, apostrophe S. Whose doll is this, तो सोनूज, अपस्ट्रोफी एस का यूज करना है सबके साथ, अपस्ट्रोफी एस लगाएँगे, Sonu's doll. After that Kumar's garden, तो संगीताज शूज है, for what does this mean, Sangeeta's house, Sangeeta's house है तो द सॉरी संगीताज शूज है तो द शूज ऑफ संगीता, ऐसे इनको करना है। तो मिस्टर कुमार्स गार्डन, तो the garden, the garden of mister Kumar. Next है हमारा द बर्ड्स नेस्ट, तो the nest of the bird, nest of the bird. Next है सोनूज बुक, तो the book of Sonu, book of Sonu. इसके बाद है parrot's beak, the beak of parrot, beak of parrot. Next है हमारा learn new words. Learn new words में हम करेंगे what do they want, blank for the children says Lakshmi. तो यहाँ पे आएगा I want new clothes, I want, first में आएगा I want new clothes, I want new clothes for children first sentence में। सेकंड में ब्लैंक सेज ग्रैनी, ग्रैनी ने क्या कहा, I want my favourite sari. Second में आएगा I want my favourite sari. I want my favourite sari. Next है हमारा ब्लैंक सेज मदर बियर, तो I want fish, I want fish. Third sentence है ये आपका, I want fish says mother bear. Next है blank says the policeman, I want the medal, I want the medal says the policeman. Next है match the animals with their cries. Cries के साथ इनको मैच करना है हमारा। फर्स्ट है monkeys, monkeys chatter, tiger roar, tiger roar, bears growl, elephant tramp, tramped, horse neigh. Join the words that go together. Words को ज्वाइन करना है। तो स्पॉटेड क्या था हमारा? डियर था स्पॉटेड। उसके बाद स्मूथ क्या थी? Rock, smooth rock, blue, blue river, green parrot, favourite sari. Now use E I और आई ई का यूज़ करके हमें सेंटेंस को कंप्लीट करना है। तो फर्स्ट है हमारा ई आई लगेगा फर्स्ट में, वी यूज एस सेलिंग। सेकंड है हमारा believe, B E L I E V E believe. Next है, नेक्स्ट है हमारा piece, P I E C E piece. Next है हमारा B E I N G being. Next है हमारा receive, R E C E I V E receive. Next है हमारा receipt, R E C E I P T receipt.